ये तो शायद आप जानते हैं कि फास बोलर्ज बॉल के एक हिस्से को चमकाते हैं और दूसरे हिस्से को खुर्दरा ही रहने देते हैं इससे गेंद फेकने पर खुर्दरी सतह पर हवा का फ्लोट टर्बुलेंट हो जाता है खुर्दरी सतह पर एयर प्रेशर शाइनी साइड के मुकाबले कम होता है और गेंद खुर्दरी सतह की तरफ मुड़ जाती है मगर आज कल तो फास बोलर्ज रिवर्स स्विंग भी करने लगे हैं ये रिवर्स स्विंग क्या है? कैसे होता है ये? रिवर्स स्विंग क्या रिवर्स स्विंग में बॉल लो प्रेशर से हाई प्रेशर की तरफ गुंगती है? क्या रिवर्स स्विंग विज्ञान की नियम तोड़ती है या फिर इसमें भी कोई साइंस है? इसको एक तरह का चमतकार भी समझ सकते हैं या फिर विज्ञान से समझा भी सकते हैं बाल के पुराने होने पर एक ऐसा मोड आता है जब बॉल की खुरूदरी सतह का वजन दूसरे हिस्से के मुقाबले हलका हो जाता है हाला कि एरो डैनेमिक्स के सिध्धान्त ये कहते हैं कि गेंद लो प्रेशर की तरफ यानि की खुर्दरी साइड की तरफ स्विंग करे जब बॉल का एक हिस्सा दूसरे हिस्से से बहुत भारी हो जाता है गेंद भेकने पर शाइनी साइड का वजन ज्यादा होने के कारण बॉल शाइनी साइड की तरफ स्विंग करती है और इसी को रिवर्स स्विंग कहते हैं इंडियन सब कॉंटिनेंट की विकेट्स पर बॉल जल्दी पुरानी होती है इसलिए यहाँ पर reverse swing ज्यादा देखने को मिलता है मगर नई gain से swing करना भी कला और विज्ञान है नई gain में दोनों हिस्से चमकते हैं और इसलिए ball को सीधे फेकने से ball किसी भी तरफ swing नहीं करेगी केंद बाज ball को swing कराने के लिए एक तरफ pressure घटा देते हैं बहुत साधारन तरीका है नई gain से swing कराने के लिए गेंद बाज ball की सीम को तिर्ची पकड़ते हैं ball के एक तरफ हवा का flow सीम से टकरा कर turbulent हो जाता है दूसरी तरफ हवा का flow smooth होता है जिस तरफ हवा turbulent होती है उधर pressure कम होता है और ball उसी तरफ मुर जाती है इन तीनों उधारनों से एक चीज तो साफ है कि तेज गेंद बाजी का हुनर सिर्फ तेज फेकना ही नहीं पर gain की सीम को सीधी रखने पर भी निरभर है gain की सीम को सीधी रखने के लिए gain बाज gain को backspin कराते हुए डालते हैं गेंद की backspin की वज़े से gyroscopic action काम करता है अगर गेंद की seam थोड़ा सा डगबगाए तो spin की वज़े से उल्टी दिशा में torque लगता है जो seam को सीधी रखता है ये backspin जितनी तेज होगी गेंद की seam उतनी ही सीधी रहेगी और swing उतनी ही ज्यादा होगी झाल